हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, जैसे मैंने आप लोगों को लास्ट वीडियो में भी बताया कि बाज़ार इतना ज़बरदस्त यहाँ पे चल रहा है, फिफ्टी थाउजेंड, पंद्रह हज़ार, राइट, निफ्टी सेंसेक्स की हम लोग यहाँ पे बात करें। सो इस हायर लेवल पे जो बारिश यहाँ पे हो रही है, किसकी, आईपीओ की। सो दोस्तों, आप सभी लोगों को बताना चाहूँगा एक और आईपीओ हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो वापस हम लोग यहाँ पे इस आईपीओ के बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन जानने की कोशिश करेंगे, राइट। एंड आईपीओ की चर्चा होती है तो हमेशा उसको दो बॉक्स में डिवाइड हुआ किया जाता है। एक रहेगा लिस्टिंग गेन के लिए क्या वो अच्छा है, एंड दूसरा रहेगा लॉन्ग टर्म के लिए क्या वो अच्छा है। सो ये दो चीज़ हम लोगों को यहाँ पे देखनी है। आराम से पढ़ेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं, एक ही बार वीडियो देख लेंगे तो सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे समझ में आ जाएगी। तो फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा आज के दिन भी दो वीडियोस यहाँ पे अपलोड हो चुके हैं। YES BANK का भी वीडियो आप लोगों ने जरूर देखा होगा। सो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों वीडियो के जरूर चेकआउट कर लेना। फर्स्ट टाइम विजिट किया है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Stock Market Classes को भी फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों जगह पे मिल जाएगी। सो दोस्तों, यहाँ पे जिस आईपीओ के बारे में बात होने वाली है वो तो ऑलरेडी आप लोगों ने स्क्रीन पे देखा होगा, Suryoday Small Finance Bank. Yes दोस्तों, इसके बारे में अभी हम लोगों को कुछ यहाँ पे जानना है। अगर देखा जाए तो आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कि नाम में ही सब कुछ यहाँ पे आ जाता है कि एक हम लोगों को स्मॉल फाइनेंस बैंक से रिलेटेड आईपीओ देखने को मिल रहा है। इसके पहले भी Equitas small finance bank, Ujjivan small finance bank, उसके पहले भी अगर देखा जाए इन दोनों के भी पहले एक आया था, वो था एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक, जो कि ज़बरदस्त यहाँ पे चल रहा है। सो फिलहाल अगर हम लोग बात करें सो Suryoday Small Finance Bank की, तो लीडिंग स्मॉल फाइनेंस बैंक है अगर हम लोग इंडिया की बात करें तो। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें जो ये कंपनी की, ये जो स्मॉल फाइनेंस बैंक की जो सर्विसेज है वो कंपनी ने 2017 से शुरू की है। मतलब अगर हम लोग यहाँ पे देखा जाए कि ये स्मॉल फाइनेंस बैंक के पहले ये as a N B F C operate किया करती थी। सो ये कुछ चीज़ें हैं छोटी मोटी जो कि आप लोगों को यहाँ पे पता होनी चाहिए। ये सारी चीज़ें किसके लिए इंपॉर्टेंट है, एक लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर के लिए, क्योंकि वही तो ये सारी चीज़ें देखेगा। लिस्टिंग गेन वाले को एक ही चीज़ इंपॉर्टेंट होती है, करंट GREY MARKET PREMIUM क्या चल रहा है, बाजार की स्थिति क्या चल रही है, दैट्स इट. उससे आगे पीछे कोई भी लेना देना चीज़ नहीं रहती है। सो अगर हम लोग बात करें तो कंपनी के हिसाब से तो आप देख सकते हैं 482 बैंकिंग आउटलेट्स है, राइट। उसी के साथ साथ अगर हम लोग कस्टमर बेस की बात करें तो समवेयर अराउंड 14.3 लाख कस्टमर बेस है, मतलब स्ट्रॉन्ग कस्टमर बेस है। एंड ये डेटा सब जुलाई थर्टी फर्स्ट ट्वेंटी ट्वेंटी का है। सो इसके बाद और भी इंप्रूवमेंट भी शायद से यहाँ पे हो सकते हैं। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो एक कंपनी ऑपरेट कहाँ पे होती है, सो अर्बन में, उसी के साथ साथ सेमी, सेमी अर्बन लोकेशंस में इनके ज़्यादा हम लोग को यहाँ पे लोकेशन यहाँ पे ऑपरेशंस देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो कुछ और भी चीज़ें हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है, जिसको हम लोग बोल सकते हैं कि इस बैंक की कॉम्पिटिटिव क्या-क्या स्ट्रेंथ है वो आप लोग देख सकते हैं। जैसे कि offer credit products like, uh, M F I loans की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, राइट, शॉपकीपर्स लोन की भी बात अगर हम लोग यहाँ पे करें, उसी के साथ साथ डिजिटल बैंकिंग की यहाँ पे बात हो रही है, राइट। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो focus on unserved and, uh, un Underserved through innovative banking practices यहाँ पे देखने को मिल रहा है, राइट। उसी मतलब ये छोटे मोटे हम लोग सारी चीज़ें यहाँ पे देखते हैं। अगर हम लोग बात करें डाइवर्सिफाइड असेट पोर्टफोलियो फोकस की बात करें तो रिटेल ऑपरेशंस के ऊपर फोकस यहाँ पे रखते हैं। ये जो हम लोगों ने ऊपर देखा था उससे अंदाज़ा आ जाता है। ये है कंपनी के चार प्रमोटर्स जिनके नाम आप लोग चाहो तो गूगल करके देख सकते हो, डी आर एच पे भी पढ़ सकते हो, तो सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे सामने आ जाएगी। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि कंपनी का बिजनेस कैसा चल रहा है, ये लॉन्ग टर्म वालों के लिए इंपॉर्टेंट है। असेट की बात कर लेते हैं तो असेट आप लोग देख सकते हैं ज़बरदस्त ग्रोथ में नज़र यहाँ पे आ रहे हैं। फिलहाल इसको स्किप कर लेते हैं। और रेवेन्यू की बात कर लेते हैं तीन हज़ार दो सौ, पाँच हज़ार नौ सौ, आठ हज़ार पाँच सौ, तो रेवेन्यू भी कर, मतलब बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल रहा है। And N P A T profit भी तो बचना चाहिए, तो one one four nine zero three and आप देख सकते हो ग्यारह सौ के भी मिलियंस की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें प्रॉफिट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ये तो हो गया पास्ट हिस्ट्री। फिलहाल कंपनी की अगर हम लोग बात करें नाइन्थ मंथ का डेटा यहाँ पे बताता है कि कंपनी का परफॉर्मेंस अभी भी इन लाइन ही यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं कि बैंक बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस यहाँ पे दे रही है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, राइट। ये लॉन्ग टर्म वालों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में हम लोग थोड़ी देर बाद बात करेंगे। अगर हम लोग बात करें ऑब्जेक्टिव्स, ये आईपीओ लाया क्यों जा रहा है, सो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं रिक्वायरमेंट उन्होंने यहाँ पे लिखी है, फ्रेश इशू ये इसीलिए रहने वाला towards the augmenting the banks tier one capital base to meet the banks future capital requirement. So हम लोग कह सकते हैं रिक्वायरमेंट के लिए ये सारी चीज़ें अभी आ जाते हैं फॉर्मेलिटीज़ के ऊपर। सत्रह तारीख को ओपन होगा, तीन दिन चलेगा, उन्नीस को क्लोज होगा। दस का फेस वैल्यू है। प्राइस बैंड की बात करें तो तीन सौ तीन से लेकर तीन सौ पाँच, जिसका कोई वैल्यू नहीं है, मतलब कट ऑफ प्राइस ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहता है। लॉट्स की बात करें तो 49 Shares रहेंगे, एनएससी बीएससी दोनों के ऊपर देखने को मिलेगा। इशू साइज की बात करें तो 582 करोड़ का आईपीओ है, जिसमें से फ्रेश इशू रहेगा समवेयर अराउंड 250 करोड़ के आसपास कंपनी के पास जाएगा। बाकी प्रमोटर जो अपनी हिस्सेदारी बेच रहे ट्रिपल थ्री करोड़ वो उनके पास यहाँ पे जाने वाला है। देन अगर हम लोग इसी आईपीओ को कंटिन्यू करें, सत्रह उन्नीस की बात करें तो उसके बाद अलॉटमेंट चौबीस तारीख को होने वाली है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें नहीं जिसको मिलेगा उसको भी रिफंड उसी तारीख को यहाँ पे लिखा हुआ है, शायद से कुछ date ups, ups and downs यहाँ पे हो सकते हैं, वो कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, हम लोग ठीक ठाक बोल सकते हैं। पच्चीस तारीख को आपको Shares मिल जाएंगे जिसको भी अलर्ट हुआ, एंड तीस तारीख को यहाँ पे लिस्टिंग होते हुए देखने को भी मिल सकती है। सो अगेन सेम बॉक्स जो मैं हमेशा बनाता हूँ, उन्नीस तारीख को क्लोज हो जाएगा एंड तीस तारीख को लिस्ट होगा। सो इसके बीच का जो गैप है somewhere around approximately eleven days, so ये गैप के बीच में अनसर्टेनिटी रहेगी। बाजार अगर गिर जाता है सो जो प्रीमियम रहेगा ग्रे मार्केट प्रीमियम, वो भी हम लोग को फिसलते हुए देखने को मिलेगा। सो ग्रे मार्केट प्रीमियम बहुत ही सॉलिड लेवल का अगर रहेगा तो शायद से हम लोग कह सकते हैं कि उस गिरावट में भी वो आईपीओ अच्छा खासा परफॉर्मेंस आपको दे सकता है, एटलीस्ट इशू प्राइस के नीचे नहीं जाएगा। तो ग्रे मार्केट प्रीमियम को हम लोग थोड़ी देर बाद देख लेंगे। फिलहाल एक लॉट की बात करें फोर्टी नाइन Shares मिलेंगे पंद्रह हज़ार में, तेरह लॉट मैक्सिमम आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। अगर हम लोग बात करें थर्टी परसेंट यहाँ पे प्रमोटर के पास है एंड इस इशू के बाद अगर हम लोग यहाँ पे बात करें पोस्ट इशू की बात करें अट्ठाईस परसेंट तक यहाँ पे रहने वाला है। अभी वापस कहना चाहूँगा एक बैंकिंग स्टॉक्स के लिए अगर हम लोग बात करें तो प्रमोटर होल्डिंग ज़्यादा आप लोग नहीं रख सकते। आरबीआई की गाइडलाइंस आप चाहो तो पढ़ सकते हो, उनके नॉर्म्स भी पढ़ सकते हो, राइट। आरबीआई।
ने ये बताया कि प्रमोटर ज़्यादा यहाँ पे होल्ड नहीं कर सकते। बीच में इंटरनल वर्किंग बॉडी ने आप सभी लोगों को बताया, एक सुझाव दिया था कि प्रमोटर अपनी हिस्सेदारी यहाँ पे बढ़ा सकते हैं, उससे रिलेटेड अभी तक कोई भी अपडेट सामने नहीं आया है। सो दोस्तों ये सब कुछ अपडेट देखने के बाद अभी आ जाते हैं फाइनली कंक्लूजन के ऊपर कि यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे। हम लोग के बदले मैं यूज़ करना चाहूँगा कि मैं क्या करूँगा, राइट। मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बात बोलना बहुत ही पसंद करता हूँ। सबसे पहले लॉन्ग टर्म के लिए, तो लॉन्ग टर्म के लिए डेटा हम लोगों ने देख लिया है जो कि कंपनी के फाइनेंशियल से बहुत ही अच्छा है। तो सर क्या आप लोग लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पे अप्लाई करना पसंद करेंगे? सो दोस्तों नहीं, ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि स्मॉल फाइनेंस बैंक की अगर मैं बात करूँ तो already AU small finance bank अच्छा खासा रिटर्न दे रहा है, जो कि अभी अभी बैंक निफ्टी में भी एंटर हो चुका है, तो अच्छा खासा वहाँ पे पैसा बन रहा है। सो अननेसेसरली और एक बैंक को एंड स्मॉल फाइनेंस बैंक की अगर मैं बात करूँ तो जैसे मैंने कहा एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक में अपने पोर्टफोलियो से यहाँ पे बात करूँ, हर एक का पोर्टफोलियो अलग अलग यहाँ पे हो सकता है। सो वो ऑलरेडी मेरे पोर्टफोलियो में इनकॉर्पोरेट है, तो इसीलिए यहाँ पे अननेसेसरी में और एक स्मॉल फाइनेंस बैंक को अपने पोर्टफोलियो में फिलहाल तो जगह यहाँ पे देने की नहीं सोच रहा हूँ। सो लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर मैं बात करूँ कंपनी के पैरामीटर्स के ऊपर मैं ये रिजेक्शन नहीं दे रहा हूँ। कंपनी के पैरामीटर्स हम लोगों ने अभी भी देख लिए, फाइनेंशियल्स बहुत ही टफ है, बहुत ही शानदार है, आप लोग खुद यहाँ पे देख सकते हो। पॉइंट नंबर वन यहाँ पे मैंने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से ये बात साफ साफ क्लियर कर दी है। अभी आ जाते हैं सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर, जहाँ पे मैक्सिमम लोग इंतजार करेंगे, वो है listing gain. And listing gain तभी पॉसिबल है जब कंपनी का ग्रे मार्केट प्रीमियम बहुत ही शानदार होना चाहिए। कंपनी के प्राइस बैंड की बात करें सो तीन सौ पाँच रुपये आप लोग पकड़ के यहाँ पे चल सकते हो। सो यहाँ पे प्रीमियम कितने पे चल रहा है? सो दोस्तों प्रीमियम की बात करें तो आप लोग खुद यहाँ पे देख सकते हो, फिफ्टीन मार्च के डेटा के हिसाब से अगर हम लोग यहाँ पे बात करें सो थर्टी टू थर्टी थ्री रुपीज़ का प्रीमियम, ग्रे मार्केट प्रीमियम हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जो कि उस लेवल का प्रीमियम हम लोग को देखने को नहीं मिल रहा है, जो कि बहुत ही सॉलिड रहता है। थर्टी थ्री पकड़ लेते, ठीक है। सो फिलहाल तो स्टॉक की अगर मैं बात करूँ तो आप देख सकते हैं थ्री हंड्रेड फाइव एंड सिर्फ थर्टी थ्री रुपीज़ का premium, grey market premium. So हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे जिस टाइप के अभी तक हम लोग को आईपीओस देखने को मिले हैं उस लेवल का ग्रे मार्केट प्रीमियम मेरे हिसाब से तो मुझे उतना नज़र यहाँ पे नहीं आ रहा है। एंड ये वेबसाइट से हम लोग को डेटा देखने को मिलते हैं एंड ये फ्लक्चुएटिंग मैनर में यहाँ पे रहते हैं। सो अगर आप चाहते हो थर्टी थ्री रुपीज़ के लिए पर शेयर यहाँ पे फ़ायदा लेने के लिए रिस्क में डालना पैसा, तो आप लोग ज़रूर जा सकते हो। ग्रे मार्केट प्रीमियम अवेलेबल तो ज़रूर है बट बहुत ही कम है, जो कि आप लोग देख सकते हो। इसका रिस्क क्या रहेगा? रिस्क मैंने इससे पहले भी बताया कि अगर कंपनी का देखिए प्रीमियम अगर बहुत ही हायर लेवल पे रहता है, जैसे कि यूजुअली हम लोग डबल देखते हैं, राइट, ऐसे डबल इसमें अगर मार्केट कभी नीचे आ जाता है झटका, क्योंकि हमारे हाथ में तो नहीं रहता है, अनसर्टेनिटी, वो ग्यारह दिन लिस्टिंग होने के बीच में अगर मार्केट गिर गया तो हायर लेवल का प्रीमियम गिर गिर के एक बार हम लोग को अच्छा खासा लेवल का लिस्टिंग गेन दिखा सकता है। बट जब प्रीमियम बहुत ही कम हो, सो ऐसे वक्त आप लोगों ने सोच समझ कर डिसीजन लेना चाहिए, इतना ही मैं आप लोगों को बोल सकता हूँ, राइट। तो प्रीमियम कंपनी का ग्रे मार्केट प्रीमियम बहुत ही कम है, थर्टी थ्री के आसपास यहाँ पे देखने को मिल रहा है। एंड जैसे मैंने कहा ये फ्लक्चुएटिंग मैनर में रहता है, थर्टी थ्री से फोर्टी भी जा सकता है, थर्टी थ्री से ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव भी आ सकता है। सो अप्लाई करने से पहले वापस कहना चाहूँगा यहाँ पे डेट का भी अप्लाई के लिए सेवनटीन मार्च है, पहले दिन तो अप्लाई नहीं करते हम लोग। एटीन मार्च के दिन आप लोगों ने ज़रूर ग्रे मार्केट प्रीमियम को चेक करना चाहिए। अगर ग्रे मार्केट प्रीमियम अगर आपको लगता है कि जो मिल रहा है वो अच्छा है, सेटिस्फाई हो आप उससे रिलेटेड, राइट, तो आप लोग यहाँ पे जा सकते हो, राइट, वरना आप चाहो तो यहाँ पे इग्नोर कर सकते हो। बट अब तक जितने भी आईपीओ हम लोगों ने देख लिए, राइट, अगर हम लोग बात करें एमटार का आईपीओ, आप देख सकते हो पहले ही दिन बोल दिया था ये तो मतलब सुपर डुपर हिट ही होने वाले, 85% प्रीमियम था तभी, राइट। एंड आज के दिन आप लोगों ने देखा होगा 80 प्लस परसेंट पे ही हम लोग को लिस्ट होते हुए देखने को मिला। सो उस लेवल का प्रीमियम नजर नहीं आ रहा है, बट अगर आप लोग स्टिल चाहो थर्टी थ्री रुपीज़ का प्रीमियम कैच करना चाहते हो तो आप इसके लिए यहाँ पे जा सकते हो, बट ये रिस्क रहेगा, इतना मैं आप लोगों को जरूर यहाँ पे कह सकता हूँ। लॉन्ग टर्म के लिए भी कंपनी का पैरामीटर्स अच्छे हैं, बट मेरे पास ऑलरेडी स्मॉल फाइनेंस बैंक है, इसलिए मैं फिलहाल इसको इग्नोर यहाँ पे कर रहा हूँ। आगे के फाइनेंशियल्स देख लेंगे जब ये कंपनी लिस्ट हो जाएगी, तब अगर परफॉर्मेंस अच्छा रहा तो ज़रूर अगर हम लोग चाहो तो इसके बारे में हम लोग डिटेल में आगे विचार कर सकते हैं। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से जितनी भी बातें थी मैंने क्लियर करके आपके सामने यहाँ पे रख दी है। सो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।